हंगामा राजस्थानी की हर नई प्रस्तुती का मज़ा उठाएं बस बेल आइकन और सब्सक्राइब दबाएं राजस्थान सुनते ही पहली सिटी शायद जैपूर ही याद आती है जैपूर भारत के पुराने शहरों में से एक है और यहां के घर पिंक है इसलिए इसे पिंक सिटी भी कहा जाता है राजस्थान की राजधानी जैपूर महराजा सवाई जैसिंग वितिये ने बंगाल के एक वास्तु कार विद्यादर बटाचार्य की मदद से बनाया था यह भारत का पहला शहर है जिसे वास्तु शास्त्र के हिसाब से बनाया गया है राजा सवाई सिंग माधो खोल विज्ञान के बारे में बहुत जानकारी रखते थे और वो पूरे जैपुर को देखके आप समझी जाएंगे जैपुर शहर अपने किलों, महलों और हवेलियों के लिए काफी पॉपिलर है दुनिया भर के ट्यूरिस्ट इस फेम स्पॉट पर आते हैं दूर दराज के शहरों के लोग यहां अपने एतिहासिक विरासक को देखने आते हैं आमेर किला, नाहरगर किला, हवा महल, शीश महल, गनेश पोल और जल महल जैपुर के काफी प्रसिद्ध टूरिस्पॉट्स हैं यहां आकर उट की सवारी नहीं की, गर्म हवा के गुबारों की सेर नहीं की तो क्या किया और रॉक क्लाइंबिंग भी एक एडवेंचर है एडवेंचरिस लोग करॉली और रंथंबो और नैशनल पार्क्स की सेर भी कर सकते है जैपुर में आकर खरीददारी जरूर करते हैं लोग यहां के कई बाजारों में साड़ी, गहने, कालीन, मिट्टी के बरतन और रतन आदी बहुत सस्ते में मिलते हैं और तो और राजस्तान की राजधानी में पहुँचना भी बहुत आसान है यह शहर रेलवेज, एयरवेज और रोडवेज तीनों से ही वेल कनेक्टिड है और पिंक सिटी यू तो नाचरिली रोमैंटिक है, पर गर्मी के अलावा यहां किसी भी मौसम में और जादा मज़ा आता है तो आप जब भी राजस्तान आएं, जैपुर मिस्मत करना और हाँ, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो राजस्तान की बहुत सी सीक्रिट्स मिस्स कर जाएंगे So, सब्सक्राइब टू हंगामर राजस्तानी